यशो मती मैया के नंदे लाला ये क्या हो रहा है? अभी ऐसा लगा जैसे किसी ने टोकरी उठाने में मेरी मदद की हो आज बहुत भ्रह्म हो रहा है लगता है नारायन के पास जाने का तेरा समय आ गया है बुड़िया लगता है बुड़िया लगता है बुड़िया ये मुझे क्या करवा दिया ये मुझे क्या करवालिया मुझे ये सब नहीं करना मुझे नहीं रहना यहाँ मुझे नहीं रहना मुझे जाने दो मुझे चमा कर दो मुझे चमा कर दो मुझे जाने दो कर दो कहा आ गया मैं मुझे जाने दो मुझे स्माख़तो मैंने जाने कर दिया ब्राप्ति ये क्या कियो तुमें उन्हें माहराज कन से भीठ करने थी मैने कर वा दी मैं तो कभी कल्पना भी नहीं कर सकती थी कि तुम पर ये सब अकेली कैसे किया तुमने फिर कभी कभी संदे है मत करना मुझे पर मुझे जाने तू मुझे जाने तू पर इसकी दर्शा तो देखो ये तू पर सुबह तक ठीक हो जाएगा ये ओहो नन्ना सा काना मैया की साहिता कर रो है हाँ बाबा क्यूंकि मैं अच्छा बालक हो ना मैं जल्ले क्या आते हूँ हाँ देखके आजा लल्ला ठेरो मैं याँ ठेरो मैं याँ किसीने मुझे पुपकारो है क्या ठेरो मैं याँ मैं ये मुझे ले जाने दू ना मुझे बाबा की साहिता करनी है पर लल्ला जशोदा जी ले जाने दो इसे अब जिप बड़ा हो गयो है मैं एक चकर और लगा लेती हूँ इतना भूजा सर पर ढोने से वापस जाने से तो अच्छा है नारायन चाहेंगे तो कोई ग्रात मिली जाएगा अरे वाप बड़ा अच्छा बालक है तू तो अच्छा बालक बढ़ने में तो बहुती आनंदारों है आये आये नारायन नारायन अंद्राज जी नारायन नारायन अंद्राज जी और उसे मत्वरा के राजमहल के करमचारी को बेशते हैं पर बीते कछु दिन से वो हमसे चारा भी ले लेते हैं और बदले में हमें कुछो भी नहीं देते हमें डार्ट फटकार के भगा देते हैं अब हम जे चारा वहां नहीं ले जाना चाहते नंद्राज कितना चारा लाए हो सकट भर के हैं नंद्राज आप ले लोगे तो हमें इत्ती दूर मत्वरा ना जाना पड़ेगो इत्ते चारे के बदले एक बोरी चावल परियाप्त होंगे आप सबको ये तो बहुत अधिक हैं नंद्राज हमारे लिए तो चावल की आधि बोरी ही परियाप्त हैं बंसी एक बोरी चावल लाकर इने दे दो और जे चारा कौसाला में रखवात जी नंद्राज हमाई साहिता करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद नंद्राज जी आप धन्य हैं नंद्राज की जे! आपने भी साहिता की इसका रठे की आग भी अक्वी अक्षे बालक हु बाबा काना मैं गोकुल को राजा हूना इसलिए अपनी प्रजा की सहायता करना मेरो कर्तव्य है इसी तरह तू भी गोकुल को राजकुमार है इसनाते एक बात तू गांट बान ले कि कोई भी कभी भी तेरे द्वारे से निरास न लोटे तब ही तू अच्छे मालक के साथ साथ अच्छा राजकुमार कहलाएगो समझ गयो? मैं समझ गो बाबा चल अब मैं उपनन भहिया को बता कर आतो हूँ कि इन लोगों को चारा बेचने के लिए कहीं और जाने की आउसकता ना है तू घर सभाल जो मैं सोच रही हूँ, क्या आप भी वही सोच रही है प्रभू? जशोदा भाबे, ताने किदर तो देखो? कितना चारा लायाँ? कितने चारी के बत्रे एद मूरी चावल ट्राप थे? फल ले लो फाल! मीठे मीठे फाल सुगंदी इत्ती बढ़िया है, तो फल कितने मिठ्छे होएंगे? लल्ला, फल चाहिए? लल्ला, फल चाहिए? कहाँ चली, जशुदा जी? देखने तो दो, काना क्या करतो है? तर ने, ठेरो तो सहीं! अरे पर… क्यूं? आपको अपने अच्छे बालक पर विश्वास ना है? विश्वास क्यूं ना है? अवस्य है? इत्ते वर्सों तक घर में बंद अवस्य रखो है मैंने! पर सिखाओ भी है, सब सम्हाल सकतो है मेरा कान! सम्हाल लेओ लल्ला, अपने मैया की लाज रखियो! अपने में अपने मिलुँगा है, मैं फिर से यह सब लहीं करने वाला है! अन्यता हमारी योजना सफल हो जाएगी! सबको पता लग जाने दो! मुझ्य से यह सब नहीं होगा, मुझे अच्छा मां कर दो! क्या पता चल जाने दो महराज कंस कौन है वहाँ आपने बाणासुर को नहीं पहचाना महराज और आप दोनों ने अपने स्वामी के परामित्र और सबसे विश्वसनिय साथी को नहीं पहचाना आप नारायन का बहुत बहुत धनेवाद रात भर प्रयास करता रहा पर तुम्हारी मूर्चा टूटी नहीं रही थी कहीं कंस के हाथ में वो तलवार देख कर दो नहीं उस राक्षिसी तलवार पर रख देख कर मेरा रिदे का पवश कया था पर मेरी मूर्चा का कारण वो तलवार नहीं थी स्वामी तो फिर अवश्य है कुछ तो समस्या है यहाँ मित्र वाना सुर पड़े दिनों बाद भेंट हो रही है और कंज के रहते कभी कोई समस्या हो सकती है क्या चिंता की कोई आविश्च्टा नहीं अरे बातो में क्या रखता है आओ जनी रगो अरे बातो में क्या रखता है महराज कंस के मुझाओं के पकड़ अजगर की जकड़ से भी अदिक कठोर होती है तुम कंस नहीं हो मित्र बाना चुर्क ये तुम क्या कर रहा है हो ऐसे कपकपाना ये सिद्ध करता है कि तू कंस कहलाने के योग्य भी नहीं है सत्या बता कौन है तू मेरी मूर्चा का कारण था वो वैक्तित्व रक्ट से सनी दलवार जिसके हातों में थी वो वैक्ति कंस नहीं था स्वामी बिल्कुल सही पहचाना आपने ये माराज कंस नहीं है यदि वो कंस नहीं था तो फिर था कौन ये है राश्ट्रपाल कंस का भाई मेरी सीदे साधे भाईया राश्ट्रपाल इसका तो एक ही अर्थ है स्वामी कंस ने उन्हें भी अपने जैसा बना दिया है मित्रबाण नहीं ब्राताबानसुर मैंने कुछ नहीं किया मुझे एक समा कर दो इन दोनों ने मुझसे बलपूर्वक सब्रुच कराया है क्या करवाया और कहा है मेरा मित्र कंस वहाँ मुझस नहीं कर दो तुझे सच्ची में फल चाहिए न कहीं औरों की तरह तेरी मईया भी क्या है ये बूच कर वापस तो नहीं भेज देगी न वेर्थी मत कश दो इस बुढ़िया को ना ना फली ये बिना थोड़ी जाने दूँगो सुबे से बात सारा काम करूँ है मैंने अब तो तेवरे भूग भी लग गई है स्वयन तो इतना सा है किसी की सहायता करने के लिए तन और मन के बल से अधिक निश्य में बल होनों चाहिए ये तो नन भावन है ना और तुम नन जी के लल्ला हो ना हाँ मेरा नाम किष्णा है पर आप मुझे लल्ला और काना बला सकती है सब अपने मुझे इसकी नाम से बलाते है तुम मैं भी तुम्हारी अपनी हो इन सबसार में सबी मेरे अपने है और मैं सबका ख़बी ख़बी चे कैसी बाते कर दे तो है जितना सुना था तेरे बारे में तु उससे भी अधिक अच्छा है लल्ला सची तब इस प्यारे से लल्ला को फल तो दो कबसे ख़ड़ा हूँ बहुत भूख लगी है मुझे हाँ हाँ बताओ कौन सा फल खानू है केला आम या अमरूत आम जिखने में मीठे लग रहे हैं अमरूत बहुत रशीले और केले मेरे जैसे पीले वस्त्रफेन के बहुत अच्छे लग रहे हैं तो फिर कौन सा लूँ उजे तो सारी के सारी चाहिए लगतो है मुझे जानों चाहिए मोल भाव कराने देख तो लो आपका काना कर क्या रो है पता चल जाएगो जे कितना सायानों है सायाना तो बहुत है काना सोयम देख लेना हाँ पका मुझे तो सारे फली अच्छे लग रहे है तो सारे ही ले लो पर ही तो बताओ कि इसका मुल्य क्या दोगे मुल्य ही क्या होता है जब कोई वस्तु लेनी होती है न तो उसके बदले में कुछ देना होता है लल्ला उसको मुल्य कहते हैं पर जब मुझे मया फल लेती है तो मुझसे कोई मल्य नहीं लेती है और गोपियां भी तो कोई लड्डू और मिठायां देती रहती है पर उन्होंने कभी भी मुल्य नहीं मागा मैं भी कैसी हूँ एक नन्ने से बच्चे से मुल्य बांग रही हूँ जी तो करना है सब कुछ नौचावर कर दू इस पर ये फलों की टोकरी क्या है एक बाद तू गांड बान ले कि कोई भी कभी भी तेरे द्वारे से निरास ना लोटे तभी तू अच्छे बालक के साथ साथ अच्छा राजकुमार कहलाएगो आप दाश ना हो ना आपके लिए अभी मुल्य लेकर आता हूँ महिया वारे एक फल वाली महिया आई है मुझे उनसे फल लेना है मैं उन्हें क्या मुल्य दू इस संसार में कोई भी वस्तू लेनी हो तो उच्छेत मुल्य चुकाना को पत्तो है जे पार्तों इसे सिखाना ही होको लल्ला कुछ पानो है तो कुछ देना भी पड़ेगो मुल्य ऐसा होनों चाहिए कि विक्रेता को कम ना लगे और स्वैम देने वाले को अधिक ना लगे मैया आपी बता दो न मेरा लल्ला इत्ता बड़ा हो गव है मैं क्या बताओ जे निर्णे स्वैम ले ले हुआ